हेलो फ्रेंड्स आज में बनाने जारी हूं नौरत चट्नी जो कच्छे आम से बनती है उसके लिए मैंने लिए हूं कच्छा आम जिसको के मैंने लंबा लंबा काट ली हूं इसे मैं गुठली के साथ ही पका रही हूं इसे मैं थोड़ी देर ढखकन ढखकर स्लो आज पर पांच से दस मिनट पकाऊंगी जिससे के कहरी अच्छी तरह नर्म हो जाएगी सौंप, धनिया और कलॉंजी मैंने ली हूं उसे मैंने सिर्फ दरदरा सा पीस ली हूं अब ये मैं डालूंगी कहरी में इसके बाद मैंने डाली हूं नमक, काला नमक, लाल मिर्च, गुड़, इसे डाल कर मैंने थोड़ी देर अच्छी तरह पकाए जब तक गुड़ गल नहीं जाता इसके बाद मैंने डाली हूं शपकर और ये चट्नी तयार हो गई, बहुत जद्ली बनती है ये चट्नी बहुत ही टेस्टी होती है अगर आपको मेरी ये डिश पसंद आई हो तो प्लीज इसे शेर, लाइक, सब्सक्राइब जरूर कीजिए बहुत है